नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आजकल मिशन Karmayogi डिवीज़न से बहुत सारी अपडेट्स आ रही हैं और 1 अप्रैल 2024 को एक लेटर इशू हुआ डाक विभाग की तरफ से। ये भी मिशन Karmayogi डिवीज़न से इशू हुआ है और इसका कारण है दोस्तों, क्योंकि डिपार्टमेंट चाहता है कि जो भी कर्मचारी काम करते हैं डिपार्टमेंट के अंदर वो सभी स्किलफुल हो, उन सभी को जागरूक किया जा रहा है। सिस्टमेटिक चेंज जो बना है गवर्नमेंट का, उन सबसे इन सभी को जागरूक किया जा रहा है। जो भी रूलिंग्स आती है, जो सर्कुलर्स, जो अपडेट्स आते रहते हैं बीच बीच में, उसकी ट्रेनिंग करवाई जाती है दोस्तों। और जो Digilocker के बारे में आपको पता होगा, Digilocker को आप डिजिटल लॉकर बोल सकते हैं। मतलब एक तरह से जो भी आपका सर्टिफिकेट्स है, चाहे मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट्स हो या फिर इंटरमीडिएट लेवल का हो, आधार कार्ड हो, आपका जो डॉक्यूमेंट्स हो, पैन कार्ड हो, और सर्टिफिकेट्स के अलावा जो आपका आईडी प्रूफ है, आधार कार्ड, पैन कार्ड, इसके अलावा दोस्तों जो व्हीकल का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होता है, आरसी, इंश्योरेंस, स्मार्ट कार्ड, सब आप Digilocker में रख सकते हैं सेव करके। इससे क्या होता है, जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स है फिजिकली आपको कैरी करने की आवश्यकता नहीं पड़ती, आप कहीं पर भी जाकर इसको डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। Digilocker में ये सब आप सेव कर सकते हैं। उसी के संदर्भ में दोस्तों ये वीडियो है, ये सारे चीफ पीएमजी को भेजा गया है लेटर और जितने ट्रेनिंग सेंटर है उन सभी के इंचार्ज को भी भेजा गया है। सब्जेक्ट में देखिए दोस्तों, regarding important update, integration of iGOT Karmayogi platform with Digilocker. जो Karmayogi प्लेटफॉर्म है उसको Digilocker से जोड़ने के लिए बोला गया है। ये कैसे जुड़ेगा दोस्तों, इसका क्या मकसद है, तो देखिए दोस्तों, जो iGOT Karmayogi प्लेटफॉर्म पे आप लोग ट्रेनिंग करते हैं उसका जो सर्टिफिकेट्स है उसको Digilocker में आप सुरक्षित सेव कर सकते हैं। इसके लिए करना क्या होगा तो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा। फिलहाल इस लेटर पे गौर करते हैं और ये सभी के लिए है, ग्रामीण डाक सेवक जो कार्य करते हैं और प्लस जो डिपार्टमेंटल ऑफिशियल्स हैं उन सब के लिए, जो भी iGOT Karmayogi प्लेटफॉर्म पर ट्रेनिंग करते हैं उन सब के लिए है, वो सब अपना सर्टिफिकेट Digilocker में डिजिटली सेव रख सकते हैं। सेकंड पॉइंट में देखिए दोस्तों, the iGOT Karmayogi platform has been continuously integrating new courses and features, aiming not only to enhance the capabilities of all civil servants. वही मैं बता रहा था दोस्तों आपसे, जो स्किल डेवलप करने की जो कैपेबिलिटी है कर्मचारियों के अंदर, उसको बढ़ाने के लिए iGOT Karmayogi प्लेटफॉर्म अलग-अलग तरह के कोर्सेस लॉन्च कर रहा है और जो भी धीरे-धीरे गवर्नमेंट की तरफ से अपडेट आ रहे हैं सबके बारे में जागरूक करने के लिए सारे कर्मचारियों को एनकरेज किया जा रहा है इसके माध्यम से। Now learners can effortlessly access and download their course completion certificates via Digilocker, ensuring unmatched convenience and accessibility at any time from any location. तो इसी के बारे में हम चर्चा कर रहे थे, जो कोर्स आप अवेल करते हैं उसका जो सर्टिफिकेट होता है उसको आप Digilocker के थ्रू कहीं पर भी डाउनलोड कर सकते हैं, कहीं पर भी प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, कोई भी ज़रूरत पड़े आप Digilocker के माध्यम से उसको देख सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको प्ले स्टोर में जाना है, वहाँ पर आपको Digilocker टाइप करना है प्ले स्टोर के अंदर, फिर उसको इंस्टॉल करके डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद Digilocker में आपको साइन अप करना होगा, आधार कार्ड की वेरिफिकेशन करनी होगी। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, आप ये आसानी से कर सकते हो। उसके बाद जो भी आप सर्टिफिकेट सेव करना चाहें, चाहे मैट्रिकुलेशन का हो या व्हीकल से रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट्स है, आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, आप इसमें ईजिली सेव करके रख सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों, जो Karmayogi का ट्रेनिंग का सर्टिफिकेट्स है इसको कैसे सेव करेंगे। तो दोस्तों आपने सर्टिफिकेट देखा होगा, ये सर्टिफिकेट का एक सैंपल है।
कॉर्नर में देखिए यहाँ पर एक बारकोड है और नीचे सिक्स डिजिट का कोड है, तो उस सिक्स डिजिट को आपको यहाँ डालना होगा। सबसे पहले सर्च में Karmayogi सर्च करेंगे, उसके बाद जो सर्टिफिकेट का ऑप्शन आएगा यहाँ पर आप जो सिक्स डिजिट का सर्टिफिकेट है ये कॉर्नर वाला, उसको यहाँ टाइप करेंगे तो वो सर्टिफिकेट इसमें डाउनलोड हो जाएगा, इसमें सेव हो जाएगा। दोस्तों यही सारे कर्मचारियों के लिए अपडेट थी डाक विभाग में जितने भी लोग कार्य करते हैं उन सब के लिए। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नए अपडेट के साथ।